हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। ये जो हम रीडिंग आज करने जा रहे हैं तो आपको जैसे पता ही है, आपके पर्सन की फीलिंग्स हम देखने वाले हैं। क्या ये पर्सन इस वक्त फील कर रहे हैं, इनके दिल दिमाग में आपको लेके, स्पेशली आपको लेके क्या चल रहा है, तो चलिए देखते हैं। और ये एक जनरल और टाइमलेस रीडिंग है। कल किसी ने कमेंट में बोला था कि डेढ़ महीने से रीडिंग देख रही हूँ, कुछ नहीं हो रहा है। मैं प्यार से उनको एक बात बोलना चाहूँगी, सिर्फ वो नहीं, मैं सारे लोगों को बोलना चाहूँगी कि ये जनरल रीडिंग होती है। इसको आप अगर रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है इसको देख देख के, तो आपको जिन पे भरोसा है उनसे आप पर्सनल रीडिंग लेके कंफर्म करके वेट कीजिए आपके पार्टनर का। अगर जैसे कि कभी-कभी पता चलता चलता है कि रीयूनियन होना मुश्किल है, तो आप मूव ऑन कर सकते हो। सो हमेशा ना पता चले कि हाँ मेरा ये काम होगा, फिर वेट करें। फिर भी अगर आप ये नहीं कर पा रहे हो तो एक और ट्रिक है कि आप जितनी भी रीडिंग्स देखते हो यूट्यूब पे, उसमें जो पॉजिटिविटी है उसको सोचो। रीडिंग सुनते सुनते जो पॉजिटिव बात सुनोगे उसको क्लेम करो, उसको सोचो, उसको विजुअलाइज करो। इसको एक एज अ टूल की तरह यूज़ करो। ये जो करंट फीलिंग्स आप रोज़ सुनते हो, इसको एक मीडियम, एक टूल की तरह यूज़ करो, जिसको सुन के आप विजुअलाइज करोगे कि हाँ आपका रियूनियन हो गया, तो मतलब आपका काम भी हो जाएगा, आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। ठीक है, तो बस यही एक छोटा सा बात मुझे बताना था और कुछ नहीं। और चलिए देखते हैं कि आपकी पर्सन के इस वक्त आपको लेके क्या फीलिंग्स है, वो इस वक्त क्या फील कर रहे हैं। द लवर्स का कार्ड, पहले ही कार्ड द लवर्स, मतलब मुझे ऐसा फील हो रहा है कि पहले ही बॉल में छक्का लग गया है यहाँ पे। ठीक है, नंबर सिक्स का भी कार्ड है, सो वीनस का भी कार्ड है, सो जो भी है बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। बहुत एक स्ट्रॉन्ग SOULMATE कनेक्शन आप दोनों का है और आपके पर्सन इस वक्त कहीं ना कहीं आपके साथ इस स्ट्रॉन्ग SOULMATE कनेक्शन को फील करते हैं। चाहे आप दोनों के बीच में नो मैटर क्या सिचुएशन है, लेकिन जो मिस करना होता है, जो फीलिंग्स होती है, प्यार करना होता है, दोनों के बीच में मुझे इक्वली ये चीज़ दिख रही है। ठीक है, जितना प्यार आप इस पर्सन को करते हो कहीं ना कहीं उतना या फिर you know उससे थोड़ा कम ही है, लेकिन ये पर्सन भी आपको करते हैं। फीलिंग्स तो है, आप ये नहीं बोल सकते हो कि आ, मेरा पार्टनर के अंदर कुछ नहीं है मेरे लिए, फीलिंग्स तो है। मुझे यहाँ पे ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम है चॉइसेस। आपके पार्टनर के सामने बहुत सारी चॉइसेस है, मतलब काम की बहुत सारी चॉइसेस, पर्सन की बहुत सारी चॉइसेस, इनका अकल ना बंद हो जाता है जब ये उनके सामने ऑप्शंस देखते हैं, ठीक है। तो बेसिकली मुझे यहाँ पे क्या लग रहा है कि इनकी थोड़ी सी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, क्योंकि इनके सामने बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं, या तो करने के लिए, या तो देखने के लिए, या तो सोचने के लिए। सो ये पर्सन क्या करते हैं, वही सारी चीज़ों में उलझ गए हैं और फीलिंग्स होने के बावजूद भी ये चॉइसेस को देखने लगे हैं, ठीक है। सो मैं आपको इतना ही बोलूँगी कि एक पर्सन को अगर फीलिंग्स है, अगर वो आज नहीं समझ पा रहा है, वो कल समझेगा, लेकिन समझेगा ज़रूर। क्यों नहीं समझेगा? उसको प्यार है, वो नहीं समझेगा तो कौन समझेगा, ठीक है। सो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये मुझसे बात नहीं कर रहा है, ये नहीं है, वो नहीं है। आप इतना तो सुन के खुश हो सकती हो ना कि इस इंसान को फीलिंग्स है आपके प्रति, फीलिंग्स मरा नहीं है। यही तो बहुत ज़्यादा खुशी की बात होती है। आप रिलेशनशिप में, प्यार में सबसे पहले क्या ही एक्सपेक्ट करोगे कि ये इंसान मुझे प्यार करे, तो वो तो फीलिंग्स है, तो मतलब पहले से ही आपको खुश खुश होने की वजह मिल गई है, तो आपको दुखी किस बात की होनी है, नहीं होनी है। चलो नेक्स्ट कार्ड देखते हैं। एक चीज़ मुझे लग रही है कि हो सकता है कि ये पर्सन के अंदर वो हिम्मत नहीं है आपकी आँख से आँख मिला पाए, मतलब आपकी आँख में देख पाए। कभी-कभी होता है ना कि इंसान इतना ज़्यादा गलती कर बैठता है या फिर इतना you know ऐसा कुछ चीज़ें होता है कि एक इंसान जो उसकी गलतियाँ होती है उसको पता तो होता है कि मेरे से ये गलती हुई है और वो सच का सामना नहीं कर पाता है। तो मुझे बेसिकली आपके पर्सन का वही सिचुएशन दिख रहा है कि इनसे सच का सामना नहीं हो पा रहा है, इनसे आपका सामना नहीं हो पा रहा है, शर्म से आंखें झुक जाती है जब भी लाइक वो कंपैरिजन करते हैं कि उन्होंने आपके साथ क्या किया और आप इनके साथ क्या किया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है, ओके जेमिनाई एनर्जी थी, अभी हमारे पास Capricorn, Taurus and Virgo energy है। The Hermit, again Virgo energy, again two of water, Cancer, Scorpio, Pisces, same soulmate, twin flame, strong, वही की वही एनर्जी आ रही है। सो आई थिंक मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में प्यार इस वक्त बहुत ज़्यादा तगड़ा है। ये जो लोग भी ये रीडिंग देख रहे हो, मैं ऑनेस्टली बोलूँगी ये उन्हीं लोगों के लिए आज रीडिंग है जो एक बहुत स्ट्रॉन्ग SOULMATE कनेक्शन में हो, एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो। कार्मिक वालों के ज़्यादा आज रीडिंग है नहीं। और एक और चीज़ मुझे आप दोनों के बीच में लगता है, अगर आपको पता नहीं है आपका कौन सा कनेक्शन है, आप इस तरीके से भी देख सकते हो कि प्यार जो लव है मुझे दोनों का ही दिख रहा है, मुझे किसी का ज़्यादा किसी का कम नहीं दिख रहा है, इक्वल फीलिंग्स मुझे दोनों का दिख रहा है। टेन ऑफ कप्स के साथ मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा इस रिश्ते का सोचते हैं। ये आज नहीं कल में जीते हैं, ठीक है। इनको आज की नहीं कल की ज़्यादा फ़िक्र होती है, कल की ज़्यादा याद आती है रिलेशनशिप में। आज तो हम दिन काट लेंगे, आगे जाके क्या हम एक हो सकते हैं, क्या हमारी शादी हो सकती है, क्या हमारे बच्चे हो सकते हैं, you know क्या फैमिली एक्सेप्ट करेगी, ये इशू है वो इशू है। सो बेसिकली आपके पर्सन आज में नहीं जीते हैं, वो फ्यूचर में जीते हैं। उनको पता है कि लव है दोनों साइड से है, लेकिन बहुत लॉजिकल माइंड के पर्सन है, ठीक है। और और एक चीज़ मुझे लगता है कि ऐसे भी हो सकता है कि आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, लेकिन वो अपनी फैमिली की बात बहुत ज़्यादा मानते हैं और वो अपने you know उनकी जो स्पेसिफिक फैमिली है वो उनका दिल नहीं दुखा सकते हैं, मुझे ऐसा कुछ दिख रहा है। लेकिन हर्मिट एनर्जी के साथ मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपको प्यार करने के बावजूद भी ये पर्सन अकेलापन महसूस करते हैं। रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप इस रीडिंग को देख रहे हो तो रीडिंग को लाइक आपको ज़रूर करनी है और चैनल को सब्सक्राइब आपको ज़रूर करनी है। यही दो काम आई होप आपने अभी तक जो है वो कर लिया है। सो, यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है हर्मिट एनर्जी के साथ आपके पर्सन को बहुत सारी चीज़ें समझ आती है, ठीक है। आपके रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें समझ आती है, कौन उनको अच्छा बोल रहा है बुरा बोल रहा है, एवरीथिंग। गधे नहीं है वो, काफ़ी बुद्धि है इनके अंदर और आपके बिना बहुत ज़्यादा अकेले हैं, बहुत अकेले पड़ गए हैं मैं बोल सकती हूँ। मेंटली, मेंटल लेवल पे ये मुझे ऐसा दिख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा अकेले पड़ गए हैं। यहाँ पे ऐसा मुझे लग रहा है जैसे कि इनको कोई इस वक्त समझाने वाला नहीं है कि तुम क्या सही कर रहे हो और क्या गलत कर रहे हो। और इंसान तभी बहुत गलत पाथ में चला जाता है जब उसको कोई समझाने वाला नहीं होता है। ये अगर गुस्से में आ, कुछ कर दिए हैं या फिर ये अगर अपने ईगो में आके कुछ कर दिए हैं और आप कुछ ट्राई नहीं कर रहे हो क्योंकि आपने ऑलरेडी कर दिया है, आप थक चुके हो, यू आर डिवास्टेड, और कितना करूँ, कितना खुद की बेइज्जती, कितना खुद की इंसल्ट करवाऊँ, तो ऐसा सोच के आप भी, आपने भी इनको मनाना छोड़ दिया है या फिर आपने भी इनको you know सताना छोड़ दिया है, समझाना छोड़ दिया है। तो अभी ये ना भटके हुए मुझे दिख रहे हैं, जैसे इनको खुद को रास्ता नहीं दिख रहा है, भूले भटके इंसान जिसको अगर थोड़ा सा भी समझाओगे, रास्ता दिखाओगे तो वो समझ जाएगा, ठीक है। सो बेसिकली आपके पार्टनर ऐसे हैं कि उनको फीलिंग्स होने के बावजूद वो अकेले हैं और वो आपको प्यार करने के बावजूद खुद की नेचर की वजह से, खुद की कर्म कांड के वजह से वो लाइफ में अकेले हैं। आप तो इजीली उनको मिल सकते हो, राइट? आप तो इजीली उनके पास रह सकते हो, उनको चीज़ें समझा सकते हो, सपोर्ट कर सकते हो, लेकिन इनकी जो बुद्धि है ना वो बहुत गलत वे में काम करता है, बहुत एक डिफरेंट वे में काम करता है। तो ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंट चीज़ें हैं, ये जो डिफरेंट बुद्धि है, ये इन्हीं का ही सत्यानाश कर रही है। इन्हीं को ही जो चाहिए, इनका जो फेवरेट पर्सन जो कि आप हो, इनको आप चाहिए, लेकिन इनको वो नहीं मिल रहा है, वो अकेले ही जीवन काट रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये खुद ही नहीं समझ पा रहे हैं ना सही गलत के बीच में जो है वो अंतर क्या है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। देखो ये आपको बुद्धू बनाते हैं ये बोल बोल के कि I don't care या फिर हमारे बीच में कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन मुझे एक चीज़ का यहाँ पे लग रहा है, पता है, ये आपको बुद्धू नहीं बना रहे हैं, ये खुद को अ, मतलब दिलासा दे रहे हैं कि थोड़ा और टाइम जाने के बाद ये रिश्ता सही हो जाएगा, अपने आप सही हो जाएगा, या फिर सामने वाला मतलब तुम सही कर दोगे। लेकिन उनको ये समझ नहीं आता कि एक्शंस उनको ही लेना पड़ेगा। थोड़े टाइम निकलने के बाद चीज़ें अपने आप सही नहीं होती है, थोड़ा टाइम निकलने के बाद चीज़ें और भी गैप हो जाती है और, और अच्छे से उसको अप्रोच करना पड़ता है। गधे, थोड़े बहुत गधे हैं ये, ठीक है। चलो और कुछ कार्ड देखते हैं। देखो रिकन्सिलिएशन के लिए सोच रहे हैं जो लोगों का मेन प्रॉब्लम है ना कि मेरे पार्टनर से मेरा रीयूनियन नहीं होता है, रिकन्सिलिएशन नहीं होता है, हम दोनों बिछड़ गए हैं, हमारी बात नहीं होती है। इस वक्त मुझे जो प्रायोरिटी आपके पर्सन की दिख रही है वो ये कि बस वही है, आपके साथ ये रीयूनियन रिकन्सिलिएशन ही करना चाहते हैं, वही उनकी अभी मेन प्रायोरिटी है, वही उनकी अभी मेन फोकस है, ठीक है। अच्छी बात है ना, रीयूनियन मेन फोकस नहीं रहेगा तो क्या रहेगा और क्या फीलिंग्स है। मैं आपके लिए कार्ड निकालती हूँ, वन सेकेंड। वाओ, आपके लिए तो वर्ल्ड का कार्ड है, ब्यूटीफुल। मुझे अ, ऐसा लग रहा है जैसे आप जहाँ पे भी स्टक थे ना, ठीक है, लाइफ में जहाँ पे भी अटके हुए थे, जहाँ पे भी स्टक थे, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप वहाँ से निकल रहे हो या फिर बहुत जल्द निकलने वाले हो। आपकी एनर्जी जो आपके लिए आ रही है या फिर जो एनर्जी आपकी होनी चाहिए वो द वर्ल्ड की एनर्जी है, क्योंकि आपकी लाइफ में तो बहुत सारी न्यू स्टार्ट न्यू बिगिनिंग हो रही है। आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है आपने बहुत टाइम से <clears throat> इनकम्प्लीट <clears throat> छोड़ा था, वो तो अभी टाइम है कंप्लीट करने का। अगर नहीं कर रहे हो तो करो। आपने लाइफ में कौन सी कौन सी आपकी विश थी जो आपने आधी अधूरी छोड़ दिया था, यही जो टाइम है वो आपको पूरा करने का टाइम है और यही बेस्ट टाइम है। आपकी विशेस यहाँ पे जो है वो बिल्कुल पूरी हो जाएगी, आपकी विशेस फुलफिल हो जाएगी। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हो जो खुद आपके पर्सन से दूर हो और आप अपनी लाइफ के ऊपर काम कर रहे हो, अपनी सेल्फ ग्रोथ, अपनी करियर ग्रोथ, अपने आप की ग्रोथ के ऊपर काम कर रहे हो। और जो लोग ये कर रहे हो सच में उनके लिए मैं ताली बजाना चाहूँगी, ठीक है, क्योंकि बहुत मुश्किल है एक रिलेशनशिप को लेट गो करके। आप भूले नहीं हो, आपने सिर्फ लेट गो किया है। तो एक रिलेशनशिप को <clears throat> लेट गो करके अपने आप के ऊपर फोकस करना बहुत मुश्किल होता है, बहुत ज़्यादा ही मुश्किल, अ, क्योंकि ध्यान नहीं लगता, काम में मन नहीं लगता, वही इंसान की बार बार याद आती रहती है, राइट। सो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऐसा ऑलरेडी कर रहे हो, सेल्फ फोकस, और अगर नहीं कर रहे हो तो करो, ये इम्पोर्टेंट है आपकी लाइफ की ग्रोथ के लिए, ठीक है। फिर आपको ये रिश्ता भी इवेंचुअली विथ टाइम, समय के साथ जो है वो मिल जाएगा। चलो अब हम देखते हैं आपके पर्सन की और क्या फीलिंग्स आपके लिए है। Six of wands, Aries, Sagittarius, Leo. Okay, queen of air. और देखो, मुझे लगता है कि ये आपके लिए किसी के साथ लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं, कहीं पे कॉम्पिटिशन्स, कहीं पे लड़ाई झगड़ा, कहीं पे आर्गूमेंट्स, ये सारी चीज़ें मुझे दिखती है। और शायद आपको ये चीज़ ना पता चले, ठीक है, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं से आपसे रिलेटेड आर्गूमेंट्स इनकी ज़रूर होगी, या फिर कोई कुछ बोलेगा तो ये उसको डट के सामना करेंगे और डट के दो बातें सुनाने लगेंगे। खुश हो जाओ, आपके डिफेंस में ये पर्सन कुछ बोलने वाले हैं, ठीक है। और अगर पहले वो आपके नाम पे बात बोला करते थे ना दूसरे थर्ड पार्टी को या फिर किसी और को, इवन वो उनको भी चुप कराने वाले हैं, ठीक है, ओके। और यहाँ पे क्वीन ऑफ एयर का कार्ड है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन, आप उनके नज़र में ना ऐसे हो लाइक क्वीन, जो एनर्जी मुझे फील हो रही है, चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल हो, नो मैटर, मतलब जो किंग एंड क्वीन की एनर्जी होती है वो मुझे यहाँ पे फील हो रही है। यू आर वेरी ब्रिलियंट, आपको बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज है। देखो ये पर्सन कभी आपकी तारीफ़ करते नहीं हैं, बट क्योंकि हम उनकी फीलिंग्स पढ़ रहे हैं आपके लिए, सो यहाँ पे बहुत क्लियरली एक चीज़ शो होती है कि ये बहुत तारीफ़ करते हैं आप जिस तरीके से हर एक सिचुएशन को हैंडल करते हो या फिर जिस तरीके से हर एक प्रॉब्लम को कंट्रोल में ले लेते हो, ठीक है। आ, कुछ कुछ चीज़ों में आपकी कंट्रोलिंग नेचर इनको बहुत अच्छा लगता है, हर एक चीज़ में नहीं, कुछ कुछ चीज़ों में, ठीक है।
जैसे कि कभी कभी अगर आर्गूमेंट्स हो तो आप कंट्रोल करने लगते हो कि नहीं मेरी बात सुनो, तुम क्यों अपना चला रहे हो, तुम क्यों अपना बोल रहे हो, इस तरीके से बातें जो आप बोलते हो उनको बुरा नहीं लगता। वो ब्लश करते हैं, वो खुश होते हैं कि you know कैसे आप टेक ओवर करते हो चीज़ों को। सो आई थिंक ये जो रोना धोना छुई मुई सा एटीट्यूड है, एनर्जी है, या फिर चाहे आप मेल हो फीमेल हो तो मैंने बोल दिया, वरना बोलेंगे कि आप सिर्फ फीमेल्स के लिए रीडिंग कर रहे हो। चाहे आप मेल ही क्यों ना हो जो बहुत ज़्यादा अरे बाबू सोना करते रहते हो, उनको वो चीज़ें नहीं पसंद है। उनको थोड़ा सा टफ एनर्जी पसंद है। आई थिंक थोड़े मैच्योर एनर्जी इनको ज़्यादा पसंद है, जितना मुझे फील हो रहा है। ठीक है, चलो और एक डेक से कुछ कार्ड में देखती हूँ, मैं चक्रा एनर्जी से कुछ कार्ड्स देखती हूँ। सर्विस, डॉक्टर कोई हो सकता है, आप हो सकते हो या फिर वो हो सकती है। मुझे डॉक्टर दिख रही है। काम को बहुत प्रायोरिटी देते हो आप, दोनों ही काम को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो, कोई ज़्यादा कोई कम नहीं। Okay, growth. Guys I hope अभी तक आपने रीडिंग को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। ओके, ग्रोथ के साथ मुझे यहाँ पे ऐसा लगता है कि इस पर्सन का इंटेंशन है कि आपका रिश्ता ऊपर से कितना भी कुछ भी दिखे, कि कितना भी वीक दिखे नो मैटर, कितना भी स्ट्रॉन्ग दिखे नो मैटर, ऊपर से किसको क्या दिख रहा है उनको उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। बेसिकली ये पर्सन को फ़र्क पड़ता है आपसे, आपकी बातों से और आपके रिश्ते, आपके साथ रिश्ते की गहराई से। ठीक है, ये जस्ट चाहते हैं कि आप दोनों की जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग बने, वो कोई दुनिया ना देखे, आप अपने आप में अंडरस्टैंडिंग एक बहुत स्ट्रांगली बने आप दोनों का। ये बस चाहते हैं कि आपके साथ अंडरस्टैंडिंग और जो एक होते हैं ना कि रूट जड़ों से मजबूत बनना, तो मुझे लगता है कि ये चाहते हैं कि आपके साथ जो रिश्ता है ना इनका जड़ों से मजबूत बने। ठीक है, मतलब डीप डाउन गहराई। <laughs> ठीक है, नेक्स्ट है रिकवरी। जो भी रिलेशनशिप में लॉस हुआ है, जो भी इश्यूज हुई हैं और जो भी प्रॉब्लम्स हुई है, वो सारी चीज़ों से ये पर्सन धीरे धीरे इस रिश्ते को निकालना चाहते हैं। जो भी ट्रॉमा आपको मिला है, जो भी परेशानी आपको मिला है, हर एक चीज़ों चीज़ों से ये पर्सन आपको निकालना चाहते हैं, ठीक है। इवन वो खुद भी रिकवर हो जाना चाहते हैं। उनको पता है उन्होंने आपको बहुत नेगेटिव बुरी बुरी ट्रॉमास दिया है, बहुत बुरी बुरी यादें दिया है और बहुत बुरी भली चीज़ें किया है उन्होंने इस रिश्ते में। सो वो हर एक चीज़ों से आपको निकाल के ले जाना चाहते हैं, रिकवर करवाना चाहते हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है रिलीज़, ब्यूटीफुल। हम्म वही चीज़ है, सेम चीज़ है कि जो भी आपके अंदर डर है इस रिश्ते को लेके, जो भी आपके अंदर इनसिक्योरिटी है, आप जिस तरीके से इनको भरोसा नहीं कर पाते हो, आप जिस तरीके से सोचते हो कि ये बार बार मेरा जो है भरोसा फिर से तोड़ेगा, तो वही सारी चीज़ों को ये पर्सन कहीं ना कहीं एंड करना चाहते हैं। वो ऐसा कुछ करना चाहते हैं ताकि फिर से आपका जो है वो भरोसा जीत पाए, ठीक है। और नेक्स्ट एक्शन इनका मैं देख लेती हूँ। इवन वो खुद के अंदर भी जो एक नेगेटिव इंसान है ना, जो बार बार गलती करता है, वो उस इंसान को भी चेंज करना चाहते हैं। ओके, थ्री ऑफ कप्स, कोई फ्रेंड के थ्रू या फिर किसी जान पहचान पर्सन के थ्रू ये आपके पास आने की कोशिश करेंगे, या फिर सोशल मीडिया के थ्रू ये आ, किसी के थ्रू तो वो आपके पास आने की, लौटने की कोशिश करेंगे। दिल ही दिल में आने वाले वक्त में सोचेंगे, विश करेंगे कि काश आपके साथ रीयूनियन हो जाता, काश आपके साथ चीज़ें थोड़ी और आगे बढ़ पाती। Eight of water, okay bye. आपको ढूँढने वाले हैं आने वाले वक्त में। द बिफोर यू, आपके अंदर अगर कुछ बदलाव आया है तो वो उस चीज़ को देखेंगे और आपको ढूँढने वाले हैं, या फिर आप क्यों बदल गए हो वो चीज़ उनको सताएगी, ठीक है। बहुत जल्दी ये चीज़ होगी। सो दैट्स इट गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई और मिलते हैं अगले रीडिंग पे। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye guys.